हाई गाईस वेलकम तो माई चानल आज की जो वीडियो है उसमें आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कॉफी और गूर से नेल महंदी बनाने का बहुत ही आसान और सिंपल तरीका बहुत सारे लोगों को यह प्रॉब्लम होती है या कई बार मुझे कॉमेंट्स आता है क हमारी खराब हो गई है तो आज की वीडियो पर मैं आप लोगों के साथ चोटी चोटी चो टिप्स दोंगी उसको जरूर फॉलो करें जब नेक्स ताम आप बनाए तो आप लोगों के साथ यह प्रॉब्लम कभी नहीं होगी तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते है वीडियो किड्स पर खॉफी होगा कॉफी और सबसे पहले हम लेगे कॉफी और यह पर मैंने तीन पाउच ले है और यह आपको बहुत कोई भी इसको ओफोर्ट कर सकता है तो यह नहीं पूछना कि कौन सी कॉफी लेए जो भी आपके पास अवेलेबल हो आपको तीन पाउच लेने है लगबग एक चमच के करीब यह हो जाएगा अच्छा सबसे important चीज जो है आज मैं इस नेल महंदी को बना रही हूँ पतीले में और मैं आप लोगों को बता दू कि लास्ट वीडियो जब मैंने upload की थी दिवाली नेल महंदी तो उसमें मुझे बहुत सारे लोगों ने comment किया था कि पत्रे का जो डिबबा है वो हमारे पास available नहीं है तो क्या पतीले में बन सकती है तो मैंने सोचा आज आप लोग के साथ यही शेयर करूँ बहुत easily आप किसमें भी बना सकते हो एक चमच के करीब हापे coffee हो गई है उसके बाद इसमें हमको add करना है एक से देड़ चमच जो है चाइपती चाइपती मैंने इसमें क्यूँ add के है यह आप लोगों को आगे बता दूँगी और सबसे important चीज जो है बहुत सारे लोगों ने जो है बहुत ही easily available हो जाता है और सबसे important चीज जो है यह बनिया की shop में बहुत ही easily आप लोगों को मिल जाएगा बस इसको जो है पतला पतला आपको slices में ऐसे cut करना है बहुत ज़्यादा जो है बड़ा बड़ा नहीं cut करना है जिस तरीक से मैं वीडियो में बता रही हूं अडियर बिलकुल इसी तरीके से जो है आप लोगों को cut करना है बहुत सारा लोग यह cut कहते है कॉमेंट्स में कि हमारा नहीं बनाई यह हमारा fail हो गया तो छोटी छोटी टिप्स का जो मैं आज की वीडियो में बता रही हूं और बहुत सारी चीजे जो मैं आप लोगों के साथ आज भी इस वीडियो में शेयर कर रही हूं छोटी छोटी टिप्स और ट्रिक्स मैं आप लोगों को इस साथ बताने वाली हूं तो वो ध्यान में रखे अगर आपने नहल महंदी बना ली ना तो perfectly सिर्फ एक से दो बार के practice होती है and then उसके बाद जो है आप बहुत आसानी से इसको घर पे बना सकते हो सिर्फ पांच मिनिट लगते हैं ये महंदी बनाने में उसके बाद जो है ये बता दीजे आप गुड़ तो आपको कही पे भी बहुत ही easily मिल जाना है अच्छा मैंने last video में कहा था कि दो तरीके के गुड़ होते है black and जो मैं आप लोगों को बता रही गुड़ को जो है जब आप इसमें add करते हो ना नेल महंदी के लिए तो इससे color और गहरा आता है और अगर black गुड़ आपको मिलता है ना तो उससे color और भी जादा गहरा आता है और बहुत time तक हमारे नेल पे रहता है उसके बाद एक चमच के करीब यहाँ पे मैंने sugar ले ली है अगर आप चाहो तो sugar को skip कर सकते हो बट मैं आप लोगों को बता दूँ कि sugar का एक एहम रोल होता है नेल महंदी के method में बिकॉस जो है ना यह सारी चीजों को अच्छी तरीके से जब मैल्ड हो जाती तो color और भी ज़्यादा गहरा आता है तो शुगर आप चाहो तो skip कर सकते हो बहुत सारी लोग मुझे पूछते है आप लोगों की विश अगर आप एड़ करना चाहते है तो एड़ कर सकते है और αगर आप एड़ करोगे ना बहुत अच्छा color आना है उसके बाद सारी ही चीजों को अच्छी तरही से mix करना है और बीच में एक बाटी बाउल आपको यहां पर रग देना है एकदम center part में और side में जितने भी ingredients हम ने डाले थे ना उससारी चीजों को जो है अच्छी तरही से फैला लेना है एसा ना हो के एक जगा पर बहुत जगा पर बहुत जगा हो किए मैं आप आपको बता दो कि सबसे जह प्फलेम को करना है on बहुत सारे लोगों ने कॉमेंट में ये भी किया था कि हमारा जल गया है तो मैं आप लोगों को बता दूँ कि सबसे ज़्यादा जो लो फ्लेम होता है उस पे आपको रखना है और जो इंग्रेडियों हमने इसमें सब डाले है उसको अच्छी तरीके से जो है चारो तरफ से फेला लेना है और बलकुल सेंटर में जो है बाउर राखना है उसके बाद पाणी से भरा पातिला जो है आपको इस पे रखना और वीडियों में भी देख सकते के अपनी का पतील, है बहुत को को बता रहे हूँ पांच मिनिट तक अच्छी तरीकी से लो फ्लेम पे जो है इसको रखना है और बहुत सार लोग जो यह कह रहते हैं कि हमारा जल गया है तो पांच मिनिट से ज्यादा एक सेकेंड भी आपको नहीं रखना है टाइमर लगा लीजिए बहुत इजी हो जाएगा आपके लिए उसक कि अच्छाला से मेरा जो नेल महंदी का अर्ख है वो जमा हो जुका है थोड़ा सा आप लोगों को और जूम करके मैं दिखा देती हूं बहुत ही प्यारा अक्चली कलर आया था मैं आप लोगों को पता दू कि इस महंदी को मैंने जो है 15-20 दिन पहले बनाया था वोइस मैं कल कर रही हूं वीडियो मुझे नहीं पता यह जब भी अपलोड होगे आप देख लेना और सबसे इंपोर्टन चीज पहले मैं इसको अच्छे से बनाया नेल पर अपलाई किया और उसके बाद मैं आप लोगों के साथ जो है शेयर कर रही हूं ट्रस्ट मी गाइस कॉफ और गुड से बनी नेल महंडी तोauer कि आप लोगों को बता दू कि हम कॉफी और गुड से तो नयल महंदी बना सकते हैं लेकिन क्यूंकि मैं आप लोगों को बता दू कि अगर आप चाय पत्ती का पावडर उसमें आप करते हैं तो ट्रस्ट मी काइस कलर और गहरा आता है और nail mehndi जो है long lasting रहती है उसके बाद इसमें हम add करेंगे मैदा मैदा जितनी amount आपको required है उतनी amount आपको डालना है और सबसे important चीज़ मैं आप लोगों को बता दू, consistency जिस तरीके से मैं यह जो कुछ tea powder के जो है इसमें गिर गए है तो आप छान सकते है otherwise आप ऐसे भी इसको इसको इस्तिमाल करोगी तबी भी कोई problem नहीं है trust me guys जो coffee से और good से मैंने nail mehndi बनाई है यह इतना गहरा color आया था और सबसे important चीज़ जो है इसके result बहुत अच्छे मिले अच्छा गाइस एक चीज़ मैं आप लोगो को यहां पर जरूर बताना चाहूंगी कि मैंने जो है चाइपत्ती और गूड से नेल महंदी कैसे घर पे बनाते है या फिर गूड और चीनी से कैसे बनाते है नेल महंदी घर पे कोन जो है वो कैसे बनाते है वो बहुत ही easy method way में घर पे बताया है आप लोगो को और सभी के जो वीडियो के link है मैं description box में दे दूँगी और इनके एक playlist मैंने तयार करी है तो उसका भी link आप लोगो को description box में मिल जाएंगे है तो friends सबसे पहले आपको लेना है एक empty bowl उसके बाद इसमें यहाँ पे मैं लूंगी Godrage Expert Original Natural Black यह जो powder hair color है यह आपको लेना है इसका जो दूसरा variant आता है वो आता है gel जो आपको नहीं लेना है यही वाला जो मैं आपको वीडियो में दिखा रही है यही लेना है यह आपको 20 रुपे के अंदर अंदर मिल जाएंगा अगर आप इसको खरीदना भी चाहते तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी और यह पे आपको किसी भी क्यामिस स्टोर पे बहुत ही इसली भी मिल जाएगा आपको जो है एक पूरा पाउच इसमें लेना है और सबसे इंपोर्टन बात जो है यह नाचरल कलर है नाचरल ब्लाक कलर है 100% ग्रे जो कवरेज है यह और यह बहुत ज़्यादा लॉंग लास्टिंग है फ्रेंड्स एक बार के इस्तेमाल के लिए एक पाउच इनफ है इसमें अच्छी खासी कॉंटिटी में जो है आपका जो नेल मेहंदी है या नेल पेंट है रेडी हो जाएगा उसके बाद जो है यहाँ पर मैं एड करूंगी इसमें जॉंसन बेबी का पाउडर वैसे तो आप इसमें कोईसा भी पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हो लेकिन क्योंकि जॉंसन बेबी पाउडर जो होता है वो बहुत ज़दा माइल्ड होता है और अगर आपके पास यह नहीं से mix करना है पानी मदद से आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एक इसे दो चमच मान मैने सिर्फ पानी ले आ है और आपको जयादा पानी नहीं रखना है इस तरीके से जो मे whole मेंधी की जो गontaser BOC ूभी से आपको मेक्स करना है और उतनी ही जो है गाड सिंसेंसी होनी है डाइ एड नहीं करना है अच्छी तरीकी से मिक्स करने के बाद जो है यह आपका रेडी हो गया नेल पेंट या फिन नेल महंदी आप इसको बोल सकते हो यहां पर मैंने जूम करके भी दिखाया है कि इसकी जो कंसिस्टंसी बिल्कुल इसी तरीकी से मैंने सारे नेल्स पे त है उसकी मदद से लगाया है एंड सिर्फ दो से तीन जो मिनिट है उसमें ही इतना अच्छा कलर आया है आपको इसको सिर्फ दस मिनिट रखना है उससे ज्यादा नहीं रखना है अगर सेंसिटिव स्कीन है तो आप इसका इसका इस्तेमाल ना करें I hope friends आज की छोटी सी वीड जरू करना शेर भी कर दें